नमस्कार, दिल से दिल तक Healthy Heart Talk Show पर आप सभी का बहुत स्वागत है। आपके साथ हूं मैं लवीना राज। दिल से दिल तक Healthy Heart Talk Show हर भारतीय को हृदय रोग के बारे में शिक्षित और साथ ही जागरूक करने की एक पहल है। आंकड़ों की अगर माने तो आंकड़े ये बताते हैं कि भारत में पश्चिमी देशों के मुकाबले लोग 10 साल पहले ही हृदय रोग से पीड़ित हो जाते हैं। और इसके अलावा भारत की अगर बात की जाए तो भारत में हर 33 सेकेंड में एक आदमी की हार्ट अटैक की वजह से मृत्यु भी हो जाती है। और इसीलिए भारतीयों को हृदय रोग से बचाने के लिए और साथ ही हृदय रोग के बारे में जागरूक करने के लिए देश के सम्मानित इंडियन मेडिकल फ्रेटर्निटी के साथ मिलकर दिल से दिल तक Healthy Heart Talk Show की शुरुआत साल 2018 में ही कर दी गई थी। दिल से दिल तक Healthy Heart Talk Show को लाखों भारतीयों ने सराहा और हजारों भारतीय इस अभियान से अब तक जुड़ भी चुके हैं, जिसे देखते हुए हर रविवार को दोपहर 12:30 बजे ज़ी हिंदुस्तान के मंच पर भारत के सुप्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ एकजुट होते हैं और एकजुट होकर Healthy Heart Lifestyle के बारे में चर्चा करते हैं। सुनील साठे जी, आपसे समझना चाहेंगे उच्च रक्तचाप के रोगियों में जीवन शैली में संशोधन की क्या कुछ भूमिका हो सकती है, ये आप जरा समझा दीजिए।
जिनको बीपी यानी उच्च रक्तचाप है उनको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन यानी योगा, प्राणायाम, मेडिटेशन और एरोबिक एक्टिविटी ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट और ज़रूरत है। सब पेशेंट्स को ये करना चाहिए। In fact all societies, International Society of Hypertension ने कहा है कि जिनका बीपी 130/80 से 140/90 है उनको केवल जीवन शैली, that means lifestyle modification से ही ट्रीटमेंट दे सकते हैं, उनको दवा की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिनका बीपी 140/90 से ऊपर है उनको हम दवा चालू करते हैं, but lifestyle modification goes on, that's important. लेकिन ये जो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है लोगों को मालूम होना चाहिए उसका कोई पैथी से लेना देना नहीं है। यानी आप एलोपैथी लेते हो या आयुर्वेदिक लेते हो या होम्योपैथी लेते हो, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन आपको करनी ही करनी है। The main problem lifestyle modification की जीवन शैली की है उसकी कंसिस्टेंसी और ड्यूरेशन। लोग एक महीना 2 महीने करते हैं, प्राणायाम करते हैं, चलते हैं 5 किलोमीटर, फिर छोड़ देते हैं, लगता है उनको बीपी नॉर्मल हो गया, अभी हो गया। So that is extremely important कि वो उनको मालूम होना चाहिए कि ये कंसिस्टेंटली ये करते ही रहना है। सो the message about जीवन शैली ये यही है कि सबको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना ही है, लेकिन वो कंसिस्टेंटली आपके बॉडी सिस्टम में इन्वॉल्व करके वो करते रहना है, इससे ही उनको फ़ायदा होगा और दवा हम बाद में कम कर सकते हैं।
तो सुनील साठे जी, वर्तमान समय में लोगों को उच्च रक्तचाप की दवाओं और साथ ही वैक्सीन लेने से पहले की दवाओं को लेकर बहुत ज्यादा चिंता सता रही है, उस पर आपकी क्या कुछ टिप्पणी रहेगी जिससे कि लोग जागरूक हो पाए?
जब भी कोविड पिछले साल चालू हुआ तभी एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी आ गई कि जो लोग बीपी की टैबलेट्स लेते थे उसको ARB या सार्टान्स ग्रुप बोलते थे उसको, तो अगर वो लेने से कोई ज़्यादा तकलीफ तो नहीं होगी। इसके ऊपर काफ़ी पेपर आ गए, बट अभी ये क्लियर कट हुआ है, सब डेटा आ गया कि ये सत्य नहीं है। तो ऑल टैबलेट्स, जो दवा है अभी बीपी के लिए, all tablets are extremely safe in Covid period. उसमें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, उसमें अभी कोई कंट्रोवर्सी नहीं रही है। लेकिन दो चीज़ें मालूम होनी चाहिए पेशेंट्स को कि ड्यूरिंग एक्यूट इलनेस, जो लोग आईसीयू में रहते हैं, ऑक्सीजन या ऑक्सीजन मशीन पे रहते हैं, उनका बीपी कम नीचे हो सकता है, वो आपके ट्रीटिंग डॉक्टर तो उसको संभाल लेंगे। लेकिन कोविड के बाद भी 2 to 6 months कई लोगों के हार्ट रेट यानी पल्स रेट और बीपी फ्लक्चुएट होती है, आगे पीछे जा सकती है, तो उसमें कोई फियर या टेंशन लेने की बात नहीं, ये सब सेटल हो जाता है और आपके ट्रीटिंग डॉक्टर ये सब ध्यान में लेके आपकी दवाएं आगे पीछे करेंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप खुद की मर्ज़ी से कोई भी दवा बंद ना करें अगर आप बीपी की दवा ले रहे हो, just because you have got Covid infection. अभी रहा प्रश्न दवा का, बहुत लोग पूछते हैं कि जो लोग ब्लड थिनर्स पे रहते हैं, जैसे जिसकी एंजियोप्लास्टी होती है और बाईपास हुआ होता है, जिनको ब्लॉक्स होते हैं, वो एस्पिरिन, क्लोपिडोग्रेल, टिकेग्रेलॉल, ऐसे 4-5 ब्लड थिनर्स है उन पे रहते हैं, तो उनको वैक्सीन लेने के पहले कोई दवा बंद करने की ज़रूरत नहीं है, there is no controversy. रहा 1-2 ड्रग्स है जो जिनको वाल्व रिप्लेसमेंट हुई होती है, उनको यूनिवॉर्फेरिन या एसिट्रोम करके ड्रग्स है, वो भी सेफ है। लेकिन ऑल these patients उनको एक टेस्ट करनी पड़ती है जो वो पेशेंट करते ही हैं, उनको INR बोलते हैं। अगर वो 3 के ऊपर है तो वैक्सीन इमीडिएटली नहीं ले सकते, डॉक्टर के पास जाके they will stop the doses for 2-3 days. लेकिन अदरवाइज कोई भी heart डिजीज़ की कोई भी दवा वैक्सीन के पहले बंद करने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर को पूछने की भी ज़रूरत नहीं है, इसका फियर बिल्कुल न रखे।
Doctor Sunil Sathe ji, आपकी तरफ से आज दर्शकों के लिए क्या संदेश रहेगा जिससे कि वो जागरूक हो पाएं और हृदय रोगों से खुद को बचा पाएं?
मैं इतना ही कहूँगा सब बीपी पेशेंट के लिए कि पहले bloodpressure कैजुअली मत लेना, यानी मुझे कुछ होता है, 90% पेशेंट्स को सिम्टम्स नहीं होते बीपी के, उनको लगता है मुझे कुछ नहीं है, मेरा बीपी 180 है, मुझे कुछ होता नहीं। तो कैजुअली bloodpressure मत लेना, ऑल ड्रग्स जो प्रिस्क्राइब किए वो ज़रूर टाइम पे लेना, खुद से दवा कोई बंद नहीं करना। स्टेप डाउन थेरेपी एक मालूम होना चाहिए कि bloodpressure के ड्रग्स लाइफ लॉन्ग ही होते हैं, ऐसे नहीं है। अगर अपने लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन प्रॉपरली किया, किसी का वजन 10 किलो से कम हुआ तो दवा बंद भी हो सकती है, लेकिन जब तक डॉक्टर ना कहे खुद से दवा बंद मत करना, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन ज़रूर करना और आपके डिजीज़ के बारे में ज़्यादा फियर कॉम्प्लेक्स मत रखना।
तो हृदय को स्वस्थ कैसे रखा जाए, इस पर आज हमारे दर्शकों के साथ महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें पूरा यकीन है कि हमारे दर्शकों को महत्वपूर्ण जानकारी मिली है और आप सभी के द्वारा दी गई जानकारी का हमारे दर्शक पालन भी कर सकेंगे। अधिक जानकारी के लिए लॉग इन करना ना भूलें फेसबुक पेज दिल से दिल तक Healthy Heart पर। आप सभी दिल से दिल तक Healthy Heart अभियान से यूट्यूब, इंस्टाग्राम और साथ ही ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। लॉग इन करना ना भूलें।